दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो SSC CGL exam के लिए Reasoning के हम लोग एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देखेंगे जो कि आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, यदि ही बराबर है इकतालीस, कोमा बराबर है छिहत्तर, तो हियर बराबर किसके होगा? तो जो तरीका ही और कोमा में लगेगा वही तरीका हियर में लगाएंगे। तो सबसे पहले ही के लिए देख लेते हैं, ही का कोड आपका इकतालीस कैसे आया, तो देख लेते हैं। तो देखिए क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। एच का होता है आठ, ई का होता है पाँच, और हम लोग पीछे से निकालेंगे, विपरीत क्रम में इनकी आंकिक स्थिति निकालने निकालेंगे और उनको जोड़ देंगे। तो विपरीत क्रम में इसकी अगर स्थिति निकालें, कौन सा नंबर होता है पीछे से अगर निकालेंगे उल्टे क्रम में, तो हम लोग सत्ताईस से घटा देंगे। तो सत्ताईस में आठ घटाएंगे और प्लस करके जोड़ेंगे, फिर सत्ताईस में पाँच घटाएंगे, तो कितना आ जाएगा, तो उन्नीस प्लस बाईस, तो देखिए आपका आ गया इकतालीस। यही तरीका कोमा के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे। तो कोमा के अल्फ़ाबेट सी का कोड कितना होता है, तीन होता है, तो सत्ताईस में तीन घटाएंगे, क्योंकि विपरीत क्रम में हमें निकालनी है आंकिक स्थिति और जोड़ देना है। और प्लस ओ का कितना कोड होता है, पंद्रह होता है एक्चुअल में, तो विपरीत क्रम में लगाएंगे तो सत्ताईस में पंद्रह घटा देंगे। फिर प्लस एम का होता है तेरह, तो सत्ताईस में तेरह घटाएंगे आप, फिर प्लस कर देंगे। ए का होता है एक, तो सत्ताईस में एक घटा देंगे आप। अब इनमें निकाल लेंगे, देखिए सत्ताईस में से तीन गया तो चौबीस, सत्ताईस में से पंद्रह जाएगा बारह, प्लस सत्ताईस में से तेरह जाएगा चौदह, प्लस सत्ताईस में से एक जाएगा छब्बीस। चारों को जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा, छिहत्तर मिल जाएगा, जो कि वो क्वेश्चन में आपका दिया गया है। यही तरीका हियर के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे। तो सबसे पहले हियर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, एच ई आर ई, और इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एच का होता है आठ, ई का होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह, ई का होता है पाँच। अब इनके विपरीत क्रम में इनकी आंकिक स्थिति क्या होगी, मतलब पीछे से इनकी स्थिति क्या होगी, तो हम लोग क्या करेंगे, सत्ताईस में पहले आठ घटाएंगे एच के लिए और जोड़ते चले जाएंगे, फिर प्लस सत्ताईस में पाँच घटाया, फिर प्लस सत्ताईस में अठारह घटाएंगे, फिर प्लस अब सत्ताईस में पाँच घटाएंगे। सत्ताईस में आठ घटाया तो आपका कितना आया, उन्नीस, और सत्ताईस में पाँच घटाया तो आपका आ जाएगा बाईस, सत्ताईस में अठारह घटा रहे हैं तो आपका आ जाएगा नौ, सत्ताईस में पाँच घटा रहे हैं तो बाईस। चारों को जोड़ देते हैं, बाईस बाईस चौवालीस, चौवालीस और नौ तिरपन, तिरपन और उन्नीस कितना हो जाएगा, बहत्तर।
तो बहत्तर आपका राइट आंसर, तो option B is right answer. अब देखिए यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, तो जो तरीका कर्णपाली और कान के बीच होगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। देखिए जिस प्रकार कर्णपाली जो होता है, कर्णपाली कान का दिखने वाला बाह्य भाग होता है, कर्णपाली जो होता है कान के बाहर वाला भाग होता है, दिखता है जो, उसी प्रकार आँख का बाहरी भाग कौन सा हो जाएगा, तो कनीनिका, option A is right answer. अगला है गणितीय चिन्हों का कौन सा क्रम नीचे दिए गए समीकरण में स्टार के स्थान पर आ सकता है। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन लिख लेते हैं, आठ पहला स्टार, फिर पाँच स्टार नौ स्टार इकतीस। तो ये एक ऐसा ऑप्शन लेना जिनके चिन्हों को इक्वेशन में अप्लाई करने पर इक्वेशन के दोनों पक्ष आपके बराबर हो जाएं। तो इसके लिए आंसर देखिए पहला ऑप्शन चेक करते हैं, तो आठ स्टार है तो पहले स्टार की जगह पर पहला चिन्ह मतलब मल्टीप्लाई, फिर पाँच दूसरे स्टार की जगह पर दूसरा चिन्ह मतलब माइनस, फिर तीसरे स्टार की जगह पर तीसरा चिन्ह बराबर बराबर हो जाएगा। ओके, अब बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग आठ पंच चालीस गुणा करते हैं सॉल्व, चालीस माइनस नौ बराबर इकतीस, तो इकतीस बराबर इकतीस, तो आपके दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए, आगे करने कोई ज़रूरत नहीं, तो पहले ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है उस सही विकल्प का चयन करें जो श्रृंखला को पूरा करेगा। देखिए पंद्रह से इकतीस बना रहे हैं तो पंद्रह में दो का मल्टीप्लाई और एक को जोड़ देंगे, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस। अब लास्ट में देखते हैं सत्ताईस से दो सौ पचपन बनाना है, एक सौ सत्ताईस से दो सौ पचपन, तो एक सौ सत्ताईस में दो का मल्टीप्लाई दो सौ चौवन और एक को जोड़ देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा दो सौ पचपन। यही तरीका बीच में भी लगेगा, इकतीस में भी दो का मल्टीप्लाई इकतीस दूनी बासठ और बासठ में एक जोड़ देंगे तो आपका कितना आ जाएगा तिरसठ। Option B is right answer. अगला उस सही विकल्प का चयन करें जो श्रृंखला को पूरा करेगा। देखिए नौ सौ से चार सौ पचास बनाए तो आपका दो का भाग हो रहा है, दो का डिवाइड हो रहा है, और चार सौ पचास से नब्बे बना रहे हैं तो आपका पाँच का भाग हो रहा है, नब्बे से पैंतालीस बना रहे हैं तो दो का भाग, फिर नौ से आगे बनाएंगे किसका भाग होगा, देखिए पैंतालीस से नौ बनाया फिर पाँच का भाग, एक सीरीज चल रही दो पाँच दो पाँच की, अब कितने का डिवाइड होगा दो का, तो नौ बटे दो, तो नौ में दो का डिवाइड किया तो आपका कितना आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव, तो option C is right answer. Next है किसी कूट भाषा में सर्टेन को इसके रूप में लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में एक्वायर को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो सबसे पहले सर्टेन में जो तरीका लगेगा वही तरीका हम लोग एक्वायर में लगाएंगे। तो देखिए सर्टेन के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, C E R T A I N. इससे क्या बनना है? X V I G Z R M. तो देखिए सी का विपरीत अल्फ़ाबेट होता है एक्स, ई का विपरीत अल्फ़ाबेट होता है वी, आर का विपरीत अल्फ़ाबेट होता है आई, टी का होता है विपरीत अल्फ़ाबेट जी, ए का विपरीत अल्फ़ाबेट होता है जेड, आई का होता है आर, एन का होता है एम। मतलब ये सभी विपरीत अल्फ़ाबेट लिखे हैं। यही तरीका एक्वायर के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे। तो एक्वायर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, A C Q U I R E. तो ए का विपरीत वर्ण क्या होता है? अल्फ़ाबेट जेड होता है। सी का होता है एक्स, क्यू का होता है जे, यू का होता है एफ, आई का होता है आर, आर का होता है आई, ई का होता है वी। ये जो अल्फ़ाबेट मिले हैं यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? ऑप्शन सी में। Option C is right answer. Next है, यदि किसी कूट भाषा में फेल को I F L A लिखा जाता है, सोल को यू एस एल ओ लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में डस्ट को कैसे लिखा जाएगा? तो जो तरीका फेल और सोल में लगेगा वही तरीका डस्ट में लगाएंगे। तो फेल के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, F A I L, F को लिख रहे हैं I F L A. तो देखिए आई देखिए तीसरा वाला पहले पे आ गया, फिर एफ देखिए दूसरे पे आ गया, ए लास्ट में चला गया, एल देखिए इधर आ गया। अब देखिए सोल में देख लेते हैं, सोल में कौन सा तरीका लग रहा है। सोल के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं एस ओ यू एल, इससे बनना यू एस एल ओ। तो देखिए एस देखिए दूसरे नंबर पर, एल देखिए तीसरे नंबर पर, यू आपका इधर आ गया और ओ लास्ट में चला गया। मतलब पहले दूसरे में सेम तरीका लग रहा है। यही तरीका डस्ट के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे तो डस्ट के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तो स्टार्टिंग में देखिए फेल का पहला अल्फ़ाबेट देखिए कहाँ पर जा रहा है, दूसरे नंबर पर, तो डस्ट का भी दूसरा पहला अल्फ़ाबेट दूसरे नंबर पर जाएगा। कलर को करते हैं थोड़ा सा चेंज जिससे कि आपको समझ में आ जाए। अब देखिए फेल का दूसरा जो अल्फ़ाबेट है वो चौथे नंबर पर जा रहा है, तो डस्ट का भी चौथे नंबर पर जाएगा दूसरा अल्फ़ाबेट, you कर दिया। अब तीसरा अल्फ़ाबेट देखिए पहले नंबर पर आ रहा है फेल का, तो एस भी देखिए पहले नंबर पर आ जाएगा। और तीसरा वाला आपका चौथा वाला देखिए कहाँ पर आ रहा है फेल का, तीसरे नंबर पर, तो यहाँ पर भी तीसरे नंबर पर आ जाएगा। तो एस डी टी यू आपका आंसर आ जाएगा। तो option D is right answer. Next है, नीचे दिए गए विकल्पों में से उस अक्षर समूह को चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। तो सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं।
ए से बनाते हैं ई, ए का कोड कितना होता है एक, ई का होता है पाँच। एक से पाँच बनाए कितना जुड़ा चार। अब ई से बनाते हैं एच, एच का कोड कितना होता है आठ। तो चार से सॉरी पाँच से आठ बना कितना जुड़ रहा है तीन। अब एच से बनाते हैं जे, जे का कोड कितना होता है दस। आठ से दस बना क्या हो रहा है दो जुड़ रहा है। देखिए पहले चार जुड़ा, फिर तीन, फिर तीन के बाद एक, एक एक की कमी होती जा रही है। अब कितना जुड़ेगा एक, दस में एक जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा ग्यारह। ग्यारह किसका होता है के का। पहला अल्फ़ाबेट हमें मिल गया के। अब सभी के दूसरे दूसरे अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। सी से बनाते हैं जी, सी का कोड होता है तीन, जी का कोड होता है सात। तीन से सात बनाए कितना जोड़ा चार। अब जी से बनाते हैं जे, जे का कोड कितना होता है दस। तो सात से दस बना आपका कितना जुड़ रहा है तीन। अब जे से बनाते हैं एल, एल का कोड कितना होता है बारह। दस से बारह बना कितना जुड़ा दो। मतलब इसमें भी एक एक की कमी हो रही तो आगे भी एक की कमी होगी। तो बारह में एक जोड़ेंगे तो तेरह, तेरह किसका होता है एम का। दो अल्फ़ाबेट हमें मिल गए के और एम। तो पहले ऑप्शन में के एम आ रहा है, नहीं आ रहा तो यह भी कट। ऑप्शन बी में भी नहीं है ना ऑप्शन सी में है। तीन ऑप्शन कट, एक ऑप्शन बचा, यही आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें देखिए स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट के और एम मिल गए, तो option D is right answer. अगला है उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें नीचे दी गई आकृति सन्निहित है, आकृति को घुमाने की अनुमति नहीं है। प्रश्न आकृति आप देख सकते हैं। पहले प्रश्न आकृति का ये वाला हम लोग आयत या कह सकते हैं वर्ग देखें कहाँ पर समाहित है। इसके लिए देखिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, तो ऑप्शन बी में आपका बड़ा वाला देखिए आयत कहाँ है, यहाँ देखिए, यहाँ पर रेड कलर से लाइन कर रहे हैं ऑप्शन बी में, तो देखिए ये मिल गया। अब छोटा वाला देखिए आयत कहाँ पर होगा प्रश्नाकृति का, तो देखिए छोटा वाला आयत भी आपका प्रश्नाकृति का मिल गया। अब तीसरा वाला देखिए आयत कहाँ मिलेगा, तो तीसरा वाला भी आयत आपका मिल गया। पूरी की पूरी आकृति आपकी ऑप्शन बी में समाहित है, option B is right answer. अगला है जिस प्रकार रबर स्टेशनरी से संबंधित है उसी प्रकार तस्तरी किससे संबंधित होगी। तस्तरी जो है वो बर्तन से संबंधित होगा, option D is right answer, क्योंकि रबर जो है स्टेशनरी का एक भाग होता है, उसी प्रकार तस्तरी जो है बर्तन का एक भाग है। अगला है उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी तरह से संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो जो तरीका अजेट से सी एच जी आर बनने में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं सबसे पहले A J E T, A J E T, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। ए का कोड होता है एक, जे का होता है दस, ई का होता है पाँच और टी का होता है बीस। इससे क्या बनना है सी एच जी आर.
इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। सी का कोड होता है तीन, एच का होता है आठ, जी का होता है सात और आर का होता है अट्ठारह। तो देखिए एक से तीन बना दो जुड़ा, दस से आठ बन रहा है तो दो घट रहा है, पाँच से सात बन रहा है दो जुड़ रहा है और बीस से अठारह बनना है दो घट रहा है। मतलब एक सीरीज चले, पहले दो जुड़ा फिर दो घटा, फिर दो जुड़ा फिर दो घटा। यही तरीका जी के क्यू एन में लगाएंगे। सबसे पहले जी के क्यू एन के अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। जी का कोड होता है सात, के का होता है ग्यारह, क्यू का होता है सत्रह और एन का होता है चौदह। तो स्टार्टिंग करेंगे दो जोड़ने से, सात में दो जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा नौ। अब दो घटाएंगे, ग्यारह में दो घटाएंगे तो आपका आ जाएगा नौ। फिर अब दो जोड़ेंगे, सत्रह में दो जोड़ेंगे तो आ जाएगा उन्नीस और फिर दो घटाएंगे चौदह में तो आपका आ जाएगा बारह। इनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। नौ किसका होता है? आई का, फिर नौ आई का, उन्नीस होता है एस का, एस, बारह होता है एल का। तो आई I S L आपका राइट आंसर, तो option B is right answer. अगला है किसी कूट भाषा में ब्रेक को तेईस इकसठ चौवन पचपन के रूप में लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में जीरोक्स को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो सबसे पहले ब्रेक के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, B R E A के। इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। बी का कोड होता है दो, आर का होता है अट्ठारह, ई का कोड कितना होता है? ई का होता है पाँच, ए का होता है एक, क्या के का होता है ग्यारह। इससे देखिए, इससे आपका क्या बन रहा है, इसका कोड देखिए, दो का कोड क्वेश्चन में दिया हुआ है दो, आर का दिया हुआ है छत्तीस, ई का कितना दिया हुआ है, ई का दिया हुआ है पंद्रह, ए का कितना दिया हुआ है चार और के का दिया हुआ है पचपन। ये आपका दिया हुआ देखिए ऊपर क्वेश्चन में। तो देखिए दो से दो बना तो आपका एक का मल्टीप्लाई, अट्ठारह से छत्तीस बना दो का मल्टीप्लाई, पाँच से पंद्रह बना तीन का मल्टीप्लाई और एक से चार बना चार का मल्टीप्लाई और ग्यारह से पचपन बना पाँच का मल्टीप्लाई। यही तरीका लगाएंगे जीरोक्स के अल्फ़ाबेट कोड में। तो जीरोक्स के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, X E R O X. Okay, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिख लेते हैं। चौबीस होता है एक्स का, ई का कोड कितना होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह, ओ का होता है पंद्रह, फिर एक्स का होता है चौबीस। पहले एक का मल्टीप्लाई करेंगे चौबीस में तो चौबीस एकम चौबीस। अब दो का मल्टीप्लाई होगा पाँच में तो दस आ जाएगा। अब अठारह में तीन का मल्टीप्लाई तो अठारह तीन चौवन, और फिर चार का मल्टीप्लाई होगा पंद्रह में, पंद्रह चक्कू साठ। अब पाँच का होगा चौबीस में पाँच का मल्टीप्लाई तो एक सौ बीस। तो ये जो नंबर मिले यही आपका आंसर होगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है? ऑप्शन ए में। देखिए चौबीस एक सौ पाँच, चौबीस एक सौ पाँच, फिर छियालीस जीरो एक सौ बीस, छियालीस जीरो एक सौ बीस हो गया। तो option A is right answer. अगला निम्न प्रश्न में सही समीकरण प्राप्त करने के लिए किन दो चिन्हों को परस्पर बदला जाएगा? तो सबसे पहले एक क्वेश्चन लिख लेते हैं, एक सौ उन्नीस माइनस इक्कीस भाग सात प्लस एक सौ सत्रह इंटू थ्री बराबर है एक सौ बराबर है ग्यारह। तो हम लोग एल एच एस वाला पद सॉल्व करेंगे और हम लोग निकालने की कोशिश करेंगे ग्यारह। तो ऐसा एक ऑप्शन लेना है जिनके चिन्हों को एल एच एस पद में अप्लाई करने पर वो ग्यारह के बराबर आ जाए। तो इसके लिए राइट आंसर देखते हैं क्या बनता है। तो ऑप्शन ए चेक करते हैं, भाग की जगह गुणा कर देंगे और गुणा की जगह भाग कर देंगे। तो कर लेते हैं एक सौ उन्नीस माइनस इक्कीस भाग, भाग की जगह गुणा हो जाएगा, फिर सात, फिर है प्लस सात प्लस, प्लस की जगह क्या हो जाएगा कुछ नहीं, तो प्लस एक सौ सत्रह इंटू थ्री है तो इंटू की जगह भाग हो जाएगा। एल एच एस वाला पद सॉल्व कर रहे हैं। ओके, तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले डिवाइड वाला सॉल्व करेंगे तो एक सौ सत्रह में, तो देखिए एक सौ उन्नीस माइनस इक्कीस सत्ते कितना हो जाएगा एक सौ सैंतालीस प्लस एक सौ सत्रह में तीन का डिवाइड करेंगे, तीन तिरका नौ, तीन सत्ताईस। ओके, अब एक सौ उन्नीस और उनतालीस कितना होगा, तो ये हो जाएगा एक सौ अट्ठावन। एक सौ अट्ठावन से एक सौ सैंतालीस जाएगा, कितना बचेगा ग्यारह, जो कि आर एच एस के बराबर आ गया। तो दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए, तो आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं, तो ऑप्शन है इस राइट आंसर। नेक्स्ट है, उस विकल्प का चयन करें जो नीचे दी गई आकृति की दर्पण छवि से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है, जब दर्पण को नीचे दर्शाई गई छवि के अनुसार रखा जाता है। प्रश्न आकृति आप देख सकते हैं। तो प्रश्न आकृति के लिए सबसे पहले दर्पण प्रतिबिंब के लिए एक बॉक्स बनाते हैं। तो दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है, लेफ्ट वाली चीज़ें मतलब राइट में आ जाएंगी, राइट वाली चीज़ें लेफ्ट में आ जाएंगी। सबसे पहले देखिए ये ग्लास आपका है, ग्लास को हम लोग बना लेते हैं दर्पण प्रतिबिंब में, क्योंकि ग्लास की आकृति वही रहेगी सभी में। तो बना लेते हैं गाइस, एक गोला बनाया और ऐसे, फिर एक ऐसे नीचे से एक लाइन कर दी। अब देखिए ग्लास के ऊपर खाली गोल गोल जगह, यहाँ पर ब्लैक कलर का एक निशान है आयत का, तो ये कहाँ पर चला जाएगा, दूसरी तरफ। देखिए ऐसे बना देंगे, इसको कलर कर देते हैं, चाहे आप जहाँ बना देते हैं। अब देखिए नीचे कलर को चेंज करते हैं। प्रश्न आकृति का आपका ये वाइट वाला पोर्शन है, ये कहाँ चला जाएगा, दूसरी तरफ जाएगा आपका, ऐसे इसको ऐसे मिला देते हैं। अब ये ब्लैक वाला कलर, ये ट्रायंगल है छोटा सा, ये आपका कैसा हो जाएगा, ये भी आपका ऐसा हो जाएगा, मिला देते हैं ऐसे, इसको रंग देते हैं।
ओके, उल्टी चीज़ें बनाती हैं दर्पण प्रतिबिंब में, तो उल्टी चीज़ें बनानी है। अब देखिए प्रश्न आकृति का ये गो ये तिकोना घुमा हुआ है, ये आपका कैसा हो जाएगा, ये आपका ऐसा हो जाएगा, ऐसा, फिर ये इससे मिल जाएगा, और नीचे काला पॉइंट है, ये आपका कैसा हो जाएगा, तो ये भी आपका ऐसा हो जाएगा। रंग देते हैं तो ऐसा फिगर बनेगा। ये कौन से ऑप्शन में बन रहा है, ऑप्शन सी में, option C is right answer. Okay, अगला उस वेन आरेख का चयन करें जो नीचे दिए गए वर्गों के समूह को सर्वोत्तम ढंग से दर्शाता है। चांदी, सोना, आभूषण। तो देखिए आभूषण सबसे बड़ा सर्कल बनेगा और आभूषण में ही चांदी सोना आ जाएगा, और चांदी सोना अलग अलग चीज़ें हैं, तो ऐसा आपका वेन डायग्राम बनेगा। तो ऐसा बनेगा? ऐसा नहीं बनेगा, क्योंकि सबसे पहले देखिए आभूषण आएगा, आभूषण का कुछ हिस्सा आपका चला जाएगा सोना में और आभूषण का कुछ हिस्सा चला जाएगा चांदी में। ओके, चांदी से ही आभूषण बनते हैं और सोने से भी आभूषण बनते हैं, तो ऐसा आपका वेन डायग्राम बन रहा है। तो option A is right answer. अगला, यदि पी का अर्थ है भाग, लिख लेते हैं, पी का अर्थ है भाग, क्यू का अर्थ है प्लस और आर का अर्थ है गुणा, एस का अर्थ है माइनस। तो एक नीचे दिए गए समीकरण का मान क्या होगा, समीकरण को लिख लेते हैं सबसे पहले, हंड्रेड एस बारह पी बहत्तर आर सिक्स क्यू फाइव। तो लिख लेते हैं हंड्रेड एस है, एस का मतलब क्या है माइनस, तो माइनस लगा दिया, बारह पी, पी का मतलब है भाग, तो भाग लगा दिया, फिर बहत्तर आर, आर का मतलब है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई लगा दिया, फिर सिक्स क्यू, क्यू का मतलब है प्लस, तो प्लस कर दिया। बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग डिवाइड, डिवाइड वाला सॉल्व करते हैं, तो हंड्रेड माइनस बारह बटे बहत्तर इंटू छः प्लस पाँच सॉल्व करते हैं तो छः से बहत्तर काटते हैं तो छः एकम छः, छः दूनी बारह, बारह से बारह काट देते हैं। ओके, तो ये आ जाएगा आपका हंड्रेड माइनस एक प्लस फाइव, ये आपका आ रहा है। तो पाँच और हंड्रेड कितना होगा, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच में से एक जाएगा तो आपका कितना बचेगा, एक सौ चार। तो option D is right answer. Next question है कथन निष्कर्ष का, जिसमें पहला कथन है सभी चांद क्या हैं, मुर्गियां हैं। तो सभी चांद क्या हो जाएंगी, सॉरी सभी मांद हैं मुर्गियां, तो सारी मांद क्या हो जाएंगी आपकी, मुर्गियां हो जाएंगी। लिख देते हैं मुर्गियां।
दूसरा आपका कथन क्या है, सभी पेन मुर्गियां हैं, तो सारे पेन आपके क्या हो जाएंगे, मुर्गियां, अलग सर्किल। और सभी येन क्या है, मुर्गियां, तो सारे येन क्या हो जाएंगे, मुर्गियां। ऐसा आपका वेन डायग्राम बनेगा, जिसमें पहला निष्कर्ष है कुछ पेन मांद हैं। तो देखिए पेन और मांद का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, तो पहला गलत। दूसरा कुछ येन मांद हैं, तो येन का भी संबंध दूर दूर तक नहीं है, तो दूसरा भी गलत। तो इसके लिए क्या बनेगा, ऑप्शन डी बनेगा आपका, ना तो निष्कर्ष एक और ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। अगला उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी तरह से संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो जो तरीका चार से साठ बनने में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो चार से साठ बनाते हैं तो चार का क्यूब कर देते हैं और चार को घटा देते हैं, तो चौंसठ माइनस चार बराबर साठ। यही तरीका पाँच के लिए लगाएंगे तो पाँच का क्यूब करेंगे और पाँच को घटा देंगे इसमें से, तो 125 में से पाँच जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा, 120। Option D is right answer. ये प्रश्न आकृति आप देख रहे हैं, यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, यहाँ पर कौन सी आकृति आएगी। देखिए पहली आकृति में दो भुजाएं हैं, तीसरी आकृति में तीन भुजाएं हैं, चौथी आकृति में चार भुजाएं हैं, तो पांचवी आकृति, चौथी, तीसरी आकृति में चार भुजाएं हैं और तो चौथी आकृति में कितनी भुजाएं हुई, पाँच, पंचभुज आपका आएगा। तो option C is right answer. Okay, अगला है कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति में पैटर्न को पूरा करेगी। तो प्रश्न आकृति आप देख सकते हैं, थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं जिससे कि आपको समझ में आ जाए। तो जहाँ पर बॉक्स खाली है वहाँ पर आकृति को पूरा करना है। जहाँ जहाँ से मैं कलर करूँ वही आपका फिगर बनेगा। सबसे पहले बॉक्स में हम लोग कलर कर लेते हैं क्योंकि बॉक्स में ही आकृति को बनाना है। तो अंदर वाला सर्कल पूरा कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर खाली जगह फिर ब्लैक पॉइंट, फिर खाली जगह फिर ब्लैक पॉइंट, फिर खाली जगह फिर ब्लैक पॉइंट। तो ब्लैक के बाद खाली जगह आएगी और इधर ब्लैक पॉइंट आएगा। सीरियल वाइज से चल रहा है ना इसीलिए। ओके, अब देखिए ये एरो ऊपर दिशा में, ये नीचे दिशा में है। अब इधर तरफ है, ये ऊपर तरफ है, तो ये भी आपका कैसा हो जाएगा, इधर हो जाएगा एक एरो, एक ऊपर हो जाएगा। तो ऐसा आपका फिगर बनेगा। तो ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन ए में। तो option A is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।